मैं विरंदर कश्यप मेंबर पार्लेमेंट लोगसभा शिमला हिमाचल परदेश से सबंदित हूँ और आज मुझे इस चैनल पर आपके चैनल पर कुछ जो पिछले सड़े चार वर्षों में मोदी जी की केंद्रिय सरकार के माध्यम से इस देश के विकास के लिए और खास करके हिमाचल परदेश में जो विकास के कारे हुए हैं वो आप तक के द्वारा जंता तक पहुंचाने का एक अच्छा सुवसर मिला इसके लिए मैं आपका अभार विक्त करता हूं धन्यवाद करता हूं पिछले सड़े चार वर्षों में अगर हम राष्टे स्तर पर मोदी जी की योजनाओं को लेकर देखें तो उनका जो केंदर केंदर बिंदु रहा है वो गरीब रहा है दलित रहा है पीछड़ा वर्ग रहा है गाउं रहा है किसान रहा है और उन्हीं के लिए उन्हों में जितनी भी योजनाया बनाई हैं उन्हीं को केंदर बिन्दू मानकर जो है वह योजना का शुरुवात की गई आ और उसका आज डिजर्ट जो हें वह हमारे पास देरे-देरे सामने आ रहे हैं चैए वो प्रदान यूजना हो चाहे वह परधानमंत्री फसल वेमा यूजना हो या सामाजिक और स्काइभ के लिए हमारी जितनी भी वी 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 वेमा यूजनाएं प्रधानमंत्री और स्काइभ स्काइभ यह यानि 07 Fabio invers comp, प्ली रूपर, प्रबाइन वे, में हम दे कर stumble रुपए साल का प्रीमियम उसमें दो लाख रुपए तक का जो है वो हम एक्सिडेंटल जो है वो धुर्गटना का जो है वो बीमा हमको प्राफ्ट हो सकता है इसी तरह से 330 रुपया यनि लगवग 90 पैसे प्रती दिन के हिसाब से अगर हम अपना प्रीमियम जमा कराते हैं तो उसमें प्रधान मंत्री जो है वो भीमा योजना के माध्यम से हम जो है अपना दो लाख का जो है वो भीमा करवा सकते हैं इसी तरह से अटल जी के नाम पर जो है वो से जमा करवाते हैं तो एक हजार से लेकर यनि पांच हजार तक जो है उसका साथ वर्ष की आयू के बाद हम अपनी पेंशन प्राप्त कर सकते हैं इस प्रकार की बहुत सी योजना है अगर हम आज देखें तो वो किसानों के हित में हमने कहा है कि किसान की आमदनी 2022 में हर किस सिंचाई योजना ताकि हर खेत को पानी हम उपलब्द करा सके इसी तरह से प्रधानमंतरी फसल भीमा योजना यानि किसान की अगर जो है फसल बरबाद हो जाए सुखे की वज़ा से बरबाद हो जाए ओला वृष्टी की वज़ा से बरबाद हो जाए या अन्य किसी कारण स से वह परिशानी में आ जाता है तो उसका भी हमने भीम, आपने किसानों का करवार है, इसी तरह से किसानों को बैंकों में वह रीन उपलब्ध हो diferencia 라고 इस्के लिए भी अलग से प्रावदान हर बैंकों में इतनी धंद्राशी जम्हा की गई है ताकि कोई भी किसान किसी बैंक से निराश ना जाए इसके लिए भी हमने जो है वो प्राभधान किया यहीं नहीं साथ ही किसानों की लिए जो है वहर जो हमारी एपि-एम्सीस है रेगुलिटिड मार्केट से जो मंडियां है इस देश की पा наж arrivéक 250 एपि-एम्सी Best को हमने इंट्रैट के साथ जुड़ा है और इंट्रैट के साथ जुड़ा है ताकि किसान जो है सुबह उठकर ये देख सके कि किस मार्केट में मेरे प्रोड्यूस का जो वो पैदा कर रहा है उसका मार्केट वेल्यू कहां सबसे जाला है तो इस परकार से ये इस परकार की बहुत सी योजनाएं हमने लाई हैं महिलाओं के लिए आज अगर हम देखते हैं कि जो हमने जो है वो एलपीजी का कनेक्शन जो है वो फ्री देने की वैवस्ता किया लगबग 6 क्रोड महिलाओं को अभी तक जो है वो ये सुविदाय हम दे चुके हैं इसी के साथ साथ एक जो सबसे बड़ी योजना जो मैं कह सकता हूं मोदी सरकार के द्वारा हमारे स्वास्थ के जो मंत्री हैं शिरी जगत परकाश नड़ा जी हमारे हमाचल परदेश से हैं उन्होंने एक बड़ा रेवलिशनरी जो है वो एक स्कीम लाई है मानिय नरेंदर मोदी जी के आशिरवाद से वो है इनी आयूशमान भारत यानि इस देश के 10 करोड परिवारों को यानि लग गरीव आदमी जो है वो इलाज ना करा सके तो पांच लाख तक का जो है वो इंशुरेंस हेल्थ इंशुरेंस जो है वो मोदी सरकार कर रही है इसी के साथ साथ मैं कहना जाता हूं कि हमाचल परदेश को भी जो है वो मोदी सरकार ने बहुत कुछ इन सड़े चार वर्षों म बंद कर दिया था हिमाचल के लिए उसको हमने मोधी सरकार ने दवारा से किया है कि सभी केंदर की जितनी भी योजना है Central Spencer Scheme होंगी उसमें 90 प्रतिशत केंदर बहुत करेगा और 10 प्रतिशत जो है वो स्टेट बहुत करेगा यह हमको एक सबसे बड़ा जो है लाव मिला है इस जिट ही के साथ मैं एक जोड़ना चाहता हूं क्योंकि मैं क्रिया चाहता हूं कि को और बहले ही शिम्ला के नाम से जो अंगरेजिए के समय में जो है वो गृष्व कालिन जो है अंग्रेजिए के टाइम में जो है वो राजधानी होती थी प्रंतु शिम्ला को छोड़ कर जो है या अन्य जिला headquarters को छोड़कर ये अभी भी विक से तितनी जादा नहीं हुई है इसमें मैं कह सकता हूं कि केंदर की सरकार के माध्यम से मोदी जी ने जहां हिमाचल पर्देश को बहुत सी योजनाय दिये है मेरे शिमला पार्लेमेंटरी के लिए एक आई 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 अम दिया है एक कोई छोटी बात नहीं एक संस्थान यानि इंडियन इस्टूट ऑफ मेनेजमेंट हर एक जगा नहीं मिल सकता है अभी तक हिमाचल पर्देश में चार मेडिकल कॉलिज दिये गए केंदर सरकार के मादियम से हमारे को यानि एक कॉलिज जो है वो नहान में जो है वो मिला है मेरे शिमला पार्लेमेंटरी कॉंस्टूंसी में और एक सबसे बड़ी बात जो मैं समझता हूं कि हिमाचल परदेश में अगर हम योजना जादा से जादा बननी चाहिए उसमें मैं अपने प्रदानमंत्री जी का नितिन गटकरी जी का जो रोड और ट्रांस्पोर्ट मिनिस्टर हैं उन्होंने पिछले दिनों हिमाचल परदेश को लगवक सतर जो है वो नेशनल हाइबेज दी हैं और इन सतर नेशनल होगी सड़के बननी शुरू होंगी और जब सड़के बेतर होंगी तो हम कह सकते हैं कि रोड वेज के माध्यम से हिंदुस्तान का जो टूरिस्ट है परियाटक जो है हिमाचल परदीश में ज्यादा से ज्यादा आएगा क्योंकि परियाटकों के लिए हमारे पास अभी रेल प्रफेज के माध्यम से भी उडान की जो स्कीम है जिसमें माने शिंद्रेंदर मोदी जी कहते हैं कि जो हुआई चपल प्यानने वाला व्यक्ति भी इस देश का वो भी हुआई जहाज में सफर करे तो उसकी शुरूआत जो है वो हिमाचल से शिमला से शुरू हुई है आज उसका भी लाब जो है वो परियाटकों के माध्यम से भी माचल परदेश को मिल रहा है और इसी के साथ साथ मैं एक बात और कहना चाहता हूँ के केंदर की सरकार ने विभिन जो हमारी टूरिजम के साथ जोड़ा हुआ मामला है उसमें बहुत अच्छा काम किया है अभी श्र जानमंत्री जी उनको आशिरबाद देने धरमशाला आये थे मैं कह सकता हूं इन एक वर्षों में और उनके एक वर्ष के जो पहले नौ महिने उसमें 9000 क्रोड रुपया वहां के विकास के लिए मिला और इसमें 9000 क्रोड में भी 1900 क्रोड रुपय की जो योजना है वो पर्य जो है वो ध्यान रख रही है और भी बहुत सी योजना है मैं उनको गिनाने लगूंगा समय काफी लगेगा पर मोटे मोटे तौर से मैं कह सकता हूं कि इन इस्यूस को हमने उठाया है और साथी साथ वहां पर हमारा जो एपल ग्रोइंग एरिया है शिमला का उनकी भी बहु भी विभिन मंत्राल्य हैं उन मंत्राल्यों के माध्यम से हम यह कह सकते हैं कि सेव उत्पादकों के लिए जो यहां पर इंपोर्ट ड्यूटी ज्यादा लगती थी वह जो है हमने उसमें काफी जो है वो उसको बढ़ाने के लिए प्रयास किये 50 प्रतीशत जो है अभी तक है कि बाहर का सेव हमारे हिंदुस्तान में आए भारत में नी आए हमारे देश में नी आए और बाहरले मूख से जब सेव आ रहा था तो हिमाचल प्रदेश के सेव को उसका सिधा सिधा एफेक्ट पड़ता है तो उसमें भी हमने कहा कि 50 प्रतीशत का जो उसको और बढ़ाया जाए ताकि बाहर का जो सेव आए उसकी कॉस्ट जादा हो तो यह भी हमने रखा है मेरी हिमाचल परदेश में और खास करके है कि उनको ट्राइबल घोशित किया जाए जन जाती घोशित किया जाए उसके लिए भी हमने प्रियास किये हैं केंद सरकार तक हम उसको पहुंचाया है और आज वह मामला आर जी आई के पास है और अभी आने वाले दिनों में हम एक्सपेक्ट करते हैं कि यह उन लोगों के ल अंबे समय से संगर्श्रत हैं निमांड जुनों ने उठाई है वह आने वाले दिनों में शायद पूरी होगी ऐसा मेरा मालना है बाकी और भी है पर एक बात आखेर मैं और कहना चाहता हूं कि आज कई वार मीडिया के माध्यम से बहुत सी चर्चाएं सांसदों पर इसलिए क्रोड रुपया हर सांसद को जो है वो मिलता है ताकि वो जहां जहां पर भी आवशक्ता समझे डिमांड के ओपर जो है जनता की डिमांड पर वहां पर विकास के लिए पैसा दे सके कई बार अखवारों में आपके मीडिया के माध्यम से ये चर्चा बहुत तेज रहती है क पर मैं ये कहना चाहता हूं कि सांसद सभी पैसा जहां जहां डिमांड होती है खर्च करते हैं पर मैं तो अपनी बात कह सकता हूं कि शिम्ला पार्लियमेंटरी कॉंस्योंसी में हमको पिछले सड़े चार साल में सड़े बाई करोड रुपया जो है वो मिला है डाई करोड अभी मिलेगा तो सड़े बाईस करोड रुपय में लगभग 1454 जो है विभिन योजना है चाहे वो हमारे लिंक रोड की बात हो रास्तों की बात हो कोई कॉंक्रीट का रोड की बात हो एम्बूलेंस की रोड की बात हो तो उसमें हमने 1454 भिभिन योजना सड़े बाई करोड रुपय की बनाई है और इसमें हमने प्रायरिटी जो है वह एम्बूलेंस रोड के लिए सके सामुदाइट के अंदर बन और वहां पर महिला मंडल सके यूपकों के अपनी मनोरेंजन के साथ उनकी बैठकों के लिए एक भवन बन सके उसके लिए और ट्वालेट के लिए हमने पैसा दिया है और यह इस परकार के जो काम है वह हमने पूरे का पूरा 100% सड़े 22 के सड़े 22 करोड रुपया आज जो है वो जनता के लिए हमने जो है वो जो एक्जिक्यूटिंग एजनसी जह उनके तक उसको पहुंचाया है अब वहाँ पर वो पैसा लग रहा है कहीं कहीं लग रहा होगा कहीं पर लग चुका है तो इन सड़े च चिम्ला पार्लियमेंटरी कॉस्ट्वनसी में जो अंडरडव्ट एरियाज हैं जहां पर विकास की कीरण कम पहुंची है वहां पर हमने उसके लिए अपना प्रयास किया है अपने हिम हिंदुस्तान की जो सबसे बड़ी पंचायत है जिसको हम पार्लियमेंट कहते हैं संसत क जाते हैं वहां पर उठाणे का हमने भरपूर प्रयास किया है और यहीं नहीं उसमें के अंदर की सरकार ने विसका कॉगनिजन्स लिया है और वसी योजनों के लिए भी जो है हमारा सहोग जो है दिया गया